आपके साथ बिहार के बेगु सराय में एक बार फिर से अपराधियों का दिन दहारे तांडव देखने को मिला है बता दे कि दिन दहारे फाइरिंग होती है हाला कि गनीमत की बात ये रही कि इस फाइरिंग में किसे भी अपरिय घटना की कोई खबर निकल कर सामने नहीं आई तो देखिए एक बार फिर से जहां एक तरफ बिहार के डीजी पियारेस भटी रगतार अपने पुलिस महकमे को और अपने पुलिस विभाग को स्ट्रिक्ट मोड में और एक्टिव मोड मिलाने की कोशिश में लगे हुए हैं दूसरे तरफ बिहार में अपराधी आए दिन पुलिस को चैलेंज करते नजर आ रहे हैं बता दे कि बिहार में आए दिन अपराधी घटना इतनी बढ़ रही हैं कि पुलिस का इकबाल खत्म होते और अपराधियों का होसला बुलंद होते दिख रहा है और हालिया मामला बेगू सराई का है जहां अपराधियों ने दिन दहाडे फाइरिंग की है और इस फाइरिंग में हाला कि किसी को गोली नहीं लगी है और किसी के भी घायल होने की कोई खबर नहीं है बता दे कि बेगू सराई में एक बार फिर बेलगाम अपराधियों का तांडव सामने आया है बता दे कि दिन दहाडे अथियार लेस बदमासों ने फाइरिंग की घटना को अंजाम देकर नकिवल पुलिस को खुली चुनोती दी है बलकि लोगों के बीच अपनी बादशाह कायम रखी है दिन दहारे हुए इस घटना से अपराधियों के मनोबल के सामने कहीं न कहीं बेगू सराई के पुलिस बॉनी सावित हो रही है दिन दहारे पुलिस के नाक के नीचे अपराधियों की फाइरिंग से लोगों में भगदर मच गई घटना में पुलिस की नाक उस गोली की यानी फाइरिंग की घटना को अंजाम दिया इस गोली बारी की घटना सामने आने के बाद पलिस के नींद हराम हो गई है घटना के बाद थाना ध्यक्ष पुरे मामले की चानबीन में जुट गए हैं फिलाल इस फाइरिंग की घटना से इस्थाने लोगों में दहशत व्याप्त हो गया है वहीं लोगों में पुलिस के खिलाफ आक्रोश भी देखा जा रहा है बताये जा रहा है कि अपराधियों के द्वारा कुलबाडा मस्जिद के पास ताबर तोड फाइरिंग सुड़ू हुआ और देखते धेखते घटना स्थल पर भगदर मच गई आपको बताते चले कि जिले में अपराधियों के द्वारा एक से बढ़कर एक घटना को अंजाम दे कर जिले में दहशत पैदा कर दी आदे की बीटे कुछ दिनों पुर वही यग्य देखने जा रहे एक बायक सवार यूवक को अपराधियों ने लूट पाच के दौरान गोली मार कर उसकी हत्या कर दी थी वहीं दूसरी तरफ लोक प्रिया मुखिया को सर्याम गोली मार कर जखमी बना दिया था पुलिस इन दोनों मामलों से उपर ही उपर ही नहीं पाई और इसके बाद जो बड़ी घटना निकल कर सामने आई बेगू सराय में वो ये हुई कि दिन दहारे अपराधी आते हैं और फाइरिंग करते हैं हाला कि इस गोली बारी में स्पाईरिंग में किसी को गोली नहीं लगती है किसी भी अपरिया घटना के कोई खबर नहीं आती है लेकिं देखिए इस तरह से वियार में अपराधी पुलिस को चेलेंज करते नजर आ रहे हैं और इतना ही नहीं सिर्फ घटना को अंजाम देना नहीं बलकि लोगों के बीच जनता के बीच अपनी बादशाहत कायम करने की कोशिश अपराधियों के तरफ से होती हुई नजर आ रही है फिल्हाल इस ख़वर हम बस इतना ही और वी वीडियों और अप्डेट्स के लिए आप देखते रहे न्यूस फोनेशन